तो यहाँ पर हम जो फरवरी माह में दो प्रशिक्षण आए हुए हैं, ये है नवा प्रशिक्षण जिसकी प्रश्नोत्तरी इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पर हम 40 प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। 40 में से कोई भी आपके 20 प्रश्न आ सकते हैं। तो शुरू करते हैं और ये लोडिंग हो रही है, प्रश्नोत्तरी 75% हो चुकी है। जैसे ही कंप्लीट होती है तो क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के क्वेश्चन नंबर 20, फिर 21 से लेकर 40, चालीस तक, इस प्रकार टोटल 40 क्वेश्चनों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। साथ ही बताना चाहूँगा ये कंप्लीट वीडियो आप देखिएगा जिससे कि आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल। तो देखते हैं यहाँ पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संख्याओं का प्रकार और उपयोगिता नहीं है। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, तो इनमें से जो सही विकल्प है वो है सौंदर्य संख्या। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, एक संग एक संगतता की समझ के निर्माण के लिए बच्चों को डॉट डॉट का अर्थ समझने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर भी चार विकल्प दिए गए हैं, यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है संख्या निर्देश करने की प्रणाली। आगे प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन डेटा प्रबंधन का एक घटक नहीं है। तो यहाँ भी चार विकल्प हैं, चार में से जो सही विकल्प है वो है डेटा का निर्माण। आगे है, शून्य की अवधारणा को निम्नलिखित में से किस संक्रिया के माध्यम से सर्वोत्तम रूप से प्रस्तुत किया जा सकता है। तो यहाँ पर सही उत्तर है घटाओ। आगे प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक गणितीय प्रक्रिया नहीं है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है रट कर याद रखना। तीसरा विकल्प यहाँ पर सही है, इसे अब हम टिक करेंगे। आगे देखेंगे नेक्स्ट प्रश्न को, संख्याओं को पढ़ने का पढ़ाने का सही क्रम क्या है। गणना के अवसर, अंक लिखना, अंक पढ़ना, संख्या बोध विकसित करना। तो यहाँ पर जो सही क्रम है वो है आपका पहला, चौथा, तीसरा और दूसरा। इसके बाद में है वस्तुओं के समूह के आकार को मापने और संप्रेषित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है कार्डिनल संख्या। तो यहाँ पर सही विकल्प होगा चौथा। तो इस विकल्प को क्लिक करेंगे और इसके बाद में आगे बढ़ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा बुनियादी संख्यात्मकता का घटक नहीं है। यहाँ भी चार विकल्प हैं, इन चार विकल्पों में से सही उत्तर है संख्या के नाम। इसके बाद में है बेटाइजिंग क्या है। तो यहाँ पर सही उत्तर है वस्तुओं की संख्या को केवल उन्हें देखकर और वास्तव में प्रत्येक वस्तु को गिनने के बिना पहचानने की क्षमता। आगे चलेंगे, एक और प्रश्न है, रीमा के पास बारह गुलाब हैं और शिफा के पास पंद्रह गुलाब हैं, किसके पास ज़्यादा हैं और कितने हैं। उपरोक्त शब्द समस्या में किस घटाव संदर्भ का प्रयोग किया गया है। तो यहाँ पर तुलना का प्रयोग किया गया है, यहाँ पर तीसरा विकल्प सही है। आगे चलेंगे, आ, घटाना की प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी क्या नहीं कर रहा होता है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है, जो चार विकल्प हैं इनमें से वो सही उत्तर आपका है नंबर के नाम लिखता है। आगे है, शाली शिक्षकों को, प्रतिभाशाली शिक्षकों को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है इस प्रश्न का वो है बच्चों को संख्याओं की समझ से पहले संख्या ना लिखने को कहना। आगे है, कब कहा जाता है कि एक बच्चे ने आकार और स्थान की समझ हासिल नहीं की है? तो यहाँ पर पहला विकल्प सही है, जब बच्चा बिना समझे घन घनाभ गोला आदि आकृतियों के नाम रटता है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा परिदृश्य जोड़ और घटाव से संबंधित शब्द समस्याओं में शामिल नहीं है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है वस्तुओं का वर्गीकरण। आगे निम्नलिखित में से कौन गणित अधिगम के आकलन का आयाम नहीं है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है तीसरा, प्रक्रियात्मक ज्ञान। तो इसे क्लिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन एक बच्चे को प्रारंभिक वर्षों में संख्यात्मकता में दक्ष बनाने का उद्देश्य नहीं है? तो यहाँ भी चार विकल्प दिए गए हैं और इनमें से जो सही विकल्प है वो है आपका यह उन, उन्हें तेजी से गणना करने के लिए रोकना। आगे है, व्याख्यात्मकता की मजबूत बुनियाद सुनिश्चित करने के लिए बच्चों का मूल्यांकन किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है सतत रचनात्मक अनुकूली विधियों के माध्यम से। आगे देखते हैं एक और प्रश्न है, कितनी बार चार जोड़ने से सोलह प्राप्त होता है? तो इसका उत्तर है चार बार। आगे निम्नलिखित में से कौन सी मूलभूत संख्यात्मक कौशल को बढ़ाने के लिए एक उपयुक्त क्षणिक प्रक्रिया नहीं है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है इस प्रश्न का वो है बहुत सारे अभ्यास प्रश्न हल करवाना। आगे देखते हैं एक और प्रश्न लेते हैं, संख्याओं को सीखने से पहले एक बच्चे को वस्तुओं को क्रमबद्ध करने में सक्षम होना चाहिए, क्रम है। तो यहाँ पर चार विकल्प हैं, चार में से जो सही उत्तर है वो संख्याओं को क्रम में लगाना है। तो इस प्रकार 20 प्रश्न यहाँ से किए हमने और 20 सही है। इसी प्रकार रेडो बटन पर क्लिक करके हम पुनः प्रश्नोत्तरी के 20 प्रश्न और करेंगे, क्योंकि 40 प्रश्न में से कोई भी आपके 20 प्रश्न आ सकते हैं। तो आगे वाला ये लोड हो गया है। संख्याओं को सीखने से पहले एक बच्चे को वस्तुओं को क्रमबद्ध करने में सक्षम होना चाहिए, क्योंकि क्रम, इसके बाद संख्याओं को क्रम में रखने या क्रम में रखने से संबंधित। तीसरा विकल्प सही है। निम्नलिखित में से कौन सा परिदृश्य जोड़ और घटाव से संबंधित शब्द समस्याओं में शामिल नहीं है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है इसका वो है वस्तुओं का वर्गीकरण। आगे है वह प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्तियों के बीच गणितीय प्रतीकों, संकेतों, आरेखों, आलेखों के माध्यम से सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है, डॉट डॉट के रूप में किया जाता है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो है गणितीय संचार। तो यहाँ पर तीसरा विकल्प, इसे हम क्लिक करेंगे।
आगे बढ़ेंगे, कितनी बार चार जोड़ने पर सोलह प्राप्त होता है? तो इसका दूसरा विकल्प सही है, चार बार चार। गणना की प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी क्या नहीं कर रहा होता है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा चार विकल्प में से वो है आपका नंबर के नाम लिखता है। आगे है, मापन शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपागम नहीं होना चाहिए? तो यहाँ पर जो सही विकल्प है वो है शिक्षक द्वारा माप की मानक इकाइयों और उनके रूपांतरणों को सीधे करना। निम्नलिखित में से किसमें दिए गए नियम के अनुसार वस्तुओं के संग्रह का क्रम शामिल नहीं है? तो यहाँ पर वर्गीकरण। आगे है, एक संघ और एक संगतता के समझ के निर्माण के लिए बच्चों को डॉट डॉट का अर्थ समझने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है संख्या निर्देश करने की प्रणाली। आगे चलेंगे, एक और प्रश्न है, यदि छात्र विभिन्न त्रिभुजों के गुणों का नाम बता सकते हैं लेकिन अभी तक उनके बीच संबंध नहीं देख पा रहे हैं, वे कैसे वैन हील ज्यामिति सोच मॉडल किस चरण में है? तो इसका सही उत्तर है विश्लेषण, यानी कि दूसरा विकल्प इसका सही है। आगे चलेंगे, एक और प्रश्न लेंगे। तो यहाँ पर संख्यात्मकता की मजबूत बुनियाद सुनिश्चित करने के लिए बच्चों का मूल्यांकन किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर सही उत्तर है सतत रचनात्मक अनुकूली विधियों के माध्यम से, यहाँ चौथा विकल्प सही है। आगे चलेंगे, एक और प्रश्न लेंगे यहाँ पर। तो एक और जो प्रश्न है वो संख्याओं को पढ़ाने का सही क्रम क्या है? गणना के अवसर, अंक लिखना, अंक पढ़ना। इसका सही विकल्प है और वो सही विकल्प है दूसरा, पहला, चौथा, तीसरा, दूसरा। शून्य की अवधारणा को निम्नलिखित में से किस संक्रिया के माध्यम से सर्वोत्तर सर्वोच्च रूप से प्रस्तुत किया जाता है? घटाव के माध्यम से। निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प है वो है सभी आयत वर्ग होते हैं। आगे वस्तुओं के समूह के आकार को मापने और संप्रेषित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? कार्डिनल संख्या। निम्नलिखित में से कौन एक गणितीय प्रक्रिया नहीं है? रट कर याद रखना। आगे चलते हैं, गुणन सीखने समझने में उपयुक्त क्रम क्या है? यहाँ पर चार हैं। जोड़ के संबंध में गुणन का वितरण नियम, गुणन का अर्थ समझना, गुणन एल्गोरिथम सीखना, गुणन की भाषा को समझना और प्रयोग करना। तो यहाँ पर जो सही विकल्प इसका आएगा वो सही निकल करके आ रहा है तीसरा विकल्प। आगे है सुबटाइजिंग क्या है? तो वस्तुओं की संख्या को केवल उन्हें देखकर और वास्तव में प्रत्येक वस्तु को गिनने के बिना पहचानने की क्षमता, ये होता है सुबटाइजिंग। आगे चलते हैं, एक और प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन संख्या के सम, समझ विकसित करने के लिए एक महत्वपूर्ण कौशल नहीं है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो संख्या नामों का बोलना। आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा बुनियादी संख्यात्मकता का घटक नहीं है? तो यहाँ पर जो सही उत्तर है डेटा संधारण।
आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा बुनियादी संख्यात्मकता का घटक नहीं है? गणितीय संचार। निम्नलिखित में से कौन सा गुणन सीखने का आ, सबसे महत्वपूर्ण पहलू है? गुणन को कितनी बार जोड़ने के रूप में समझना। तो इस प्रकार से यहाँ से भी बीस।